नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं विजय। बच्चों, आज हम Bsc 2nd year का सेकेंड पेपर Differential Equation, अवकल अवकल समीकरण, इसको लेकर के आए हैं। इसका एनालिसिस करने वाले हैं कि आपको कैसे पढ़ना है ताकि पूरा में पूरा अंक मिले, 50 में 50 मिले प्यारे बच्चों, ठीक है। और ये पूरा पढ़ा दिया गया है, हम डिस्क्रिप्शन में आपके लिए लिंक को डाल दिए है प्यारे बच्चों, बिल्कुल लिंक को जाकर के देखिएगा, बहुत अच्छे से बताया गया है, ठीक है। प्रैक्टिस करते रहें। आइए देखें कैसा है। देखो प्यारे बच्चों, ये Differential Equation है Bsc 2nd year का, पेपर 2 के अंतर्गत है ये। आइए देखें, इसके बारे में बात करें। यूनिट फर्स्ट में देखो, अवकल समीकरण के घात श्रेणी हल, ध्यान देना, ये तो पहला चैप्टर तो करना ही करना है। दूसरा हमारे पास बेसल समीकरण है, ठीक है ना, दूसरा हमारे पास बेसल समीकरण है और लेजांड्रे समीकरण है, ठीक है ना बच्चों। बेसल समीकरण और लेजांड्रे समीकरण है, दोनों में से आपको कोई भी करना है, है ना। इसका जो रिलेशन वगैरह है उसको कर लीजिएगा, दोनों करना है दोनों कर सकते हैं भाई, ऐसे में है ना आपको नहीं बोल रहा हूं कि इसको कीजिए इसको मत कीजिए, आपके ऊपर है। मैं बता रहा हूं एनालिसिस कर, है ना, करके कि दोनों में से कोई भी एक करोगे चलेगा। और इसको तो करना ही करना है, इसको तो करना ही करना है, ठीक है प्यारे बच्चों। और जो बच्चे इसको भी नहीं करना चाहते मत कीजिए, पहला और तीसरा को कर लीजिए, बिल्कुल 10 नंबर मिलना है, ठीक है प्यारे बच्चों। अब यूनिट 2 में क्या क्या पढ़ना है देखिए, लाप्लास ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है ना, एक तो 100% इसको करना है। दूसरा प्रतिलोम रूपांतरण, यानी लाप्लास और प्रतिलोम रूपांतरण, ये देखिए द इनवर्स लाप्लास ट्रांसफॉर्म, और इसी में यदि इसको नहीं करोगे तो ये हमारे पास है समीकरण, समाकल समीकरणों तथा अवकल समीकरणों के निकाय का लाप्लास रूपांतरण के प्रयोग से हल, ठीक है। तो बिल्कुल दोनों में से 5 नंबर और यहां से 5 नंबर हमको लेना है और इस तरीके से 10 नंबर हो जाना है प्यारे बच्चों, याद रखिएगा। यूनिट 3 में आपको क्या पढ़ने हैं देखिए, यूनिट 3 में प्रथम कोटि के आंशिक अवकल समीकरण, अवकल समीकरण, लाग्रांज का हल एवं प्रमाणिक रूप। इसमें तो केवल एक यूनिट है, तो बहुत ही बढ़िया चैप्टर है। सबसे पहले इस चैप्टर को यानी यूनिट 3 को पहले करना है और यूनिट 5 को पहले करना है। बिल्कुल आपको अभी हम बताएंगे यूनिट 5 के बारे में, ठीक है, उसमें आपको हम क्वेश्चन देंगे, उसी को करना है, ठीक है। यूनिट 4 में देखिए द्वितीय कोटि के आंशिक अवकल समीकरण, इसको तो करना ही करना है। साथ में देखिए ये देखो दो चैप्टर है, दोनों में से कोई भी एक करना है। यहाँ पर अचर गुणांकों के समघाती एवं असमघाती समीकरण या फिर आंशिक अवकल समीकरण अचर गुणांकों वाले समीकरण में परिवर्तित नहीं, मोंजे विधियां, दोनों में से कोई भी एक कर लीजिएगा चलेगा। 5 5 10 नंबर मिलना है प्यारे बच्चों, याद रखें। यूनिट 5 सबसे पहले मैं बोल रहा हूं ना, आप सबसे पहले क्या कीजिएगा, यूनिट 5 और यूनिट 3 को पहले कर लीजिए, पहले यूनिट थ्री कीजिए, फिर यूनिट फाइव। यूनिट फाइव में ये देखो बताया गया है, है ना, ज्यादा से ज्यादा मान के चलिए पंद्रह क्वेश्चन और ज्यादा से ज्यादा बीस क्वेश्चन होगा प्यारे बच्चों। पंद्रह क्वेश्चन को ही इंपॉर्टेंट मान के चलो, यदि उन पंद्रह क्वेश्चन को कर लेते हो तो आपको बिल्कुल टेन में टेन मार्क्स मिलना है, ठीक है। तो बस इसी में है ये विचलन का फलन, है ना, विचलन का कलन, गतिमान परिसीमा, परिसीमाओं सहित विचलनीय समस्याएं या फिर एक चरम के लिए पर्याप्त प्रतिबंध। तो इसमें ऐसे हम जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना, वीडियो लेक्चर दे दिए हैं उसका, बस उसी उसी को पढ़िएगा, प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक है, यूनिट फाइव के अंतर्गत, ठीक है। एक्स्ट्रा नहीं करोगे तब भी चलेगा, उसी में से आना है प्यारे बच्चों, याद रखिएगा। तो बस प्रैक्टिस करना है और पूरा इसका वीडियो का लिंक हम दे दिए हैं प्यारे बच्चों, आप देख लीजिएगा, playlist डला हुआ है, ठीक है, और इसी तरीके से प्रैक्टिस करते रहना है, ठीक है बच्चों। बहुत अच्छा नंबर आने वाला है आपका, क्योंकि आप bm genesis और vijay sir classes से जुड़े हुए हो, ठीक है प्यारे बच्चों। बिल्कुल आप एग्जाम के बाद हमें जरूर याद करोगे। चलिए, यदि अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए प्यारे बच्चों। धन्यवाद, नमस्कार।